नमस्कार दोस्तों, Law of Torts के लेक्चर नंबर सिक्स में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ Vicarious Liability और types of vicarious liability. Vicarious liability का मतलब क्या है, इसे हम लोग आसान शब्दों में सबसे पहले समझ लेते हैं। मान लो अगर आपको अपना कोई काम करना है जिसे आप पर्सनली नहीं कर पा रहे, इसीलिए आपने अपना वो काम किसी और को सौंप दिया, किसी और को डेलीगेट कर दिया, तो उस इंसान द्वारा आपके काम के दौरान अगर कोई गैर कानूनी काम होता है या फिर कोई टॉर्चुअस एक्ट होता है या फिर कोई गलती होती है, तो आपको उस गलती के लिए, टॉर्चुअस एक्ट के लिए या फिर क्राइम के लिए जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ये कहता है कॉन्सेप्ट ऑफ Vicarious Liability. ये था आसान शब्दों में इस डॉक्ट्राइन का मतलब। अभी हम लोग समझेंगे कि आपको एग्जाम में क्या लिखना है। Concept of vicarious liability. Generally, a person is held liable for his own wrongful act, but there are certain circumstances where he can be held liable for someone else's wrong. This is known as vicarious liability. If the other person is either working under him, for him, or on the directions given by him, which is why the person giving command to him is vicariously held liable. आसान शब्दों में अगर कहूँ तो का-, कानून का जो जनरल नियम है उसके हिसाब से अगर आपने कोई गैर कानूनी काम किया है तो उसकी लायबिलिटी आप भुगतोगे, उसका खामियाजा आप भुगतोगे। लेकिन किसी और के गैर कानूनी काम के लिए जनरल लॉ के हिसाब से आपको जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। लेकिन ये जो Vicarious Liability का कॉन्सेप्ट है, ये इस जनरल लॉ के जो डॉक्ट्राइन है इसका एक्सेप्शन माना जाता है। अगर आपने अपना कोई काम किसी और को सौंप दिया और उस इंसान के द्वारा आपका काम करते हुए कोई गलती हो जाती है, कोई टॉर्चुअस एक्ट हो जाता है, तो आपको आपके अंडर काम करने वाले एम्प्लॉय के लिए बिहाफ में जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ये कहता है कॉन्सेप्ट ऑफ Vicarious Liability. ये जो कॉन्सेप्ट है वो एक लैटिन लीगल मैक्सिम के ऊपर बेस्ड है जिसका नाम है क्वी फेसिट पर एलियम फेसिट पर से, जिसका मतलब है he who acts through someone else does the act himself. अभी हम लोग देखते हैं Vicarious Liability का मेन बॉडी क्या है। A person will be held liable for any act if he has a full knowledge about the act which he is ratifying, someone else is doing an act on behalf of him, or if the act or a consideration in the act is unlawful, then the act is incapable of ratification. अगर आपने अपना काम किसी और को सौंप दिया और उस काम करते, अ, क-, काम करने के दौरान अगर उस इंसान से कोई गलती हो जाती है तो आप उस इंसान की गलती के लिए इन तीन घटनाओं में जिम्मेदार ठहराए जाओगे। पहली घटना, अगर वो गैर कानूनी काम within the course of employment हुआ है तो। दूसरी घटना, आपको उस गैर कानूनी काम की पूरी जानकारी थी फिर भी आपने उस इंसान को रोका नहीं या फिर एक्सप्रेसली फॉरबिडन नहीं किया तो। और तीसरी घटना, आपने खुद उस गैर कानूनी काम की ऑर्डर अपने सर्वेंट को दी है तो।
ये जो तीसरा पॉइंट है, अगर आपने उस गैर कानूनी काम की ऑर्डर खुद दी है तो ऐसा एक्ट वॉइड अब इनिशियो माना जाएगा। कानून इसकी इजाज़त ही नहीं देता कि आप अपने सर्वेंट को या फिर खुद कोई गैर कानूनी काम करे तो उस एक्ट को वॉइड अब इनिशियो माना जाएगा और अगर एक्ट सक्सेसफुल हुआ तो उस पर्टिकुलर एक्ट के लिए आपको जिम्मेदार ठहराया जाएगा। इसका मैं आपको एक बहुत ही आसान एग्जाम्पल देता हूँ। मान लो आप अपनी गाड़ी से प्रवास कर रहे हो और आपका ड्राइवर आपके बिहाफ के ऊपर, आपके आपके बिहाफ में गाड़ी चला रहा है और आपने डायरेक्शन दिया कि सिग्नल जंप करो, सिग्नल को तोड़ के आगे बढ़ो, तो ये गैर कानूनी काम है और ये एक्ट जो है वो वॉइड अब इनिशियो माना जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपके सर्वेंट ने आपकी, आपके डायरेक्शन के ऊपर अगर सिग्नल को तोड़ दिया तो उसका फाइन आपको भरना पड़ेगा, ना कि उस सर्वेंट को, क्योंकि सर्वेंट आपके डायरेक्शन के ऊपर काम कर रहा है। ये कहता है Vicarious Liability का डॉक्ट्राइन। अभी हम लोग इसका एक्चुअल डेफिनेशन क्या है वो समझ लेते हैं, जिसको आपको एग्जाम में लिखना है। When a person is vicariously held liable for the act committed by his servant, his agent or his relative, or for the act committed by someone else who did the act on the instigation of first person, then the liability of that particular person is known as vicarious liability. अगर आपने अपना काम अपने सर्वेंट को सौंपा, अपने एजेंट को सौंपा, या फिर अपने रिलेटिव को सौंपा, या फिर अपने आपके रिलेटिव ने इंडिपेंडेंटली कोई काम किया और इन कामों के दौरान अगर कोई गैर कानूनी काम होता है तो उसके लिए आपको जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ये है Vicarious Liability का एक पार्ट। और दूसरा पार्ट है, अगर आपने किसी को उकसाया और उस इंसान ने आपके उकसाए जाने पर कोई गैर कानूनी काम कमिट किया तो उस पर्टिकुलर एक्ट की सजा आपको भी होगी और उस इंसान को भी होगी। ये कहता है Vicarious Liability. Vicarious Liability के तीन प्रकार होते हैं, liability by ratification, liability by relation and liability by instigation. ये तीन प्रकार हम अगली स्लाइड में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है liability by ratification. When a person authorizes or ratifies some other person, इसका एग्जाम्पल मैंने दिया है authorized agent, to do a particular act on behalf of him, then he is liable for the act, error or omission committed by the agent as well. His liability in this case is known as liability by ratification. Ratification का आसान भाषा में मतलब है ऑथराइजेशन। मान लो आपने अपना काम करने के लिए अपना एक एजेंट अपॉइंट किया और उस एजेंट को कुछ पावर्स डेलीगेट किए, आप अपने हिसाब से इंडिपेंडेंटली ये काम करो या फिर मेरे डायरेक्शन के ऊपर ये काम करो। तो वो काम करते वक्त अगर एजेंट से कोई गलती हो जाती है, कोई टॉर्चुअस एक्ट या फिर रॉन्गफुल एक्ट हो जाता है, तो उस एक्ट के लिए आपको जिम्मेदार ठहराया जाएगा और आपको लायबिलिटी बाय रेटिफिकेशन, यानी आपने रेटिफाई किया और इसीलिए एजेंट ने वो काम किया और वो काम करते वक्त एजेंट से कोई गलती हुई, इसीलिए आपको जिम्मेदार ठहराया जाएगा, तो आपकी लायबिलिटी को बोला जाएगा लायबिलिटी बाय रेटिफिकेशन, इसका एग्जाम्पल है ऑथोराइज एजेंट। दूसरा है liability by relation. When a person is related to some other person who committed a wrongful act and the relative is subordinate to person, then the liability of first person in the case of act, error or omission is known as liability by relation. The relation can be blood relation or obligatory relation. इसका मतलब है रिलेशन जो होता है वो दो प्रकार का होता है, आइदर ब्लड रिलेशन या फिर सब मतलब ऑब्लिगेटरी रिलेशन। मान लो आपके ब्लड रिलेटिव द्वारा जो कि आपका सबऑर्डिनेट है, यानी मान लो आपके पिताजी ने कोई गलत काम किया तो उसके लिए आपको जिम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा क्योंकि पिताजी आपकी अथॉरिटी अथॉरिटी के अंदर नहीं आते। लेकिन मान लो आपका कोई बेटा या फिर बेटी है और उसके द्वारा अगर कोई गैर कानूनी काम किया गया तो उसका फाइन आपको भरना पड़ सकता है। ये कहता है liability by relation, blood relation. और लायबिलिटी बाय ऑब्लिगेशन, यानी मान लो आपका कोई सबऑर्डिनेट है, यानी आपका कोई सर्वेंट है जो आपके दिए हुए डायरेक्शन के द्वारा कोई काम कर रहा है और वो जो काम है वो within the course of employment है और उसके द्वारा यानी आपके सर्वेंट के द्वारा या फिर सबऑर्डिनेट के द्वारा कोई गलती की जाती है तो उस गलती की सज़ा भी आपको भुगतनी पड़ सकती है, यानी आपको उसके बिहाफ में कोई फाइन किया जा सकता है। तो इस पर्टिकुलर लायबिलिटी को कहा जाता है लायबिलिटी बाय रिलेशन। इसका एग्जाम्पल मैंने दिया है फादर सन, यह है ब्लड रिलेशन वाली liability. Employer employee, principal agent, firm partner, ये है लायबिलिटी बाय ऑब्लिगेशन या फिर लायबिलिटी बाय रिलेशन। अभी हम लोग आखिरी लायबिलिटी के बारे में बात करते हैं, liability by abetment. If a person has a full knowledge about a particular act and he has aided, instigated or uh, assisted any particular act, then he is equally held liable for the commission of the act in the eyes of law. मान लो आपको एक पर्सन के बारे में पूरी जानकारी है और आपको ये पता है कि वो इंसान अगर हमने कुछ उकसाया तो कोई गैर कानूनी काम जरूर करेगा, और आपने इसका पूरा नॉलेज रखते हुए कोई पर्टिकुलर इंसान को उकसाया और आपके उकसाए जाने पर उस इंसान ने किसी दूसरे के साथ कोई गैर कानूनी काम किया तो उस एक्ट के लिए उस इंसान के साथ साथ आपको भी ठहरा जिम्मेदार ठहराया जाएगा, और ये है लायबिलिटी बाय अबेटमेंट। इसका सबसे आसान एग्जाम्पल मैं दूंगा abetment to murder, and a person will be equally held liable for abetment to murder. तो मेरे ख्याल से आपको Vicarious Liability के प्रकार और Vicarious Liability का कॉन्सेप्ट आसान शब्दों में समझ में आया होगा। That's it for today's lecture. Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.